गैरसैंण में आज बजट पेश किया गया है और ज्यादा जानकारी के लिए हमारे साथ संवाददाता उपेंद्र जुड़ चुके हैं live. उपेंद्र, आपसे जानेंगे आज सीएम त्रिवेंद्र सिंह रावत ने बजट पेश किया है, किन किन विकास के मुद्दों पर सबसे ज्यादा फोकस इस बजट में देखने को मिल रहा है?
देखिए शिखा, जिस प्रकार से हम लगातार ये बता रहे थे कि इस बार का जो बजट है कहीं ना कहीं चुनावी बजट हो सकता है, लोक लुभावना बजट जो है सीएम त्रिवेंद्र सिंह रावत जो है वो पेश कर सकते हैं। इस बार जो बजट पेश किया गया है सदन के पटल पर जो है सत्तावन हजार सत्तावन हजार चार सौ करोड़ रुपए का बजट जो है वो पेश किया गया। बिना रुके बिना पानी पिए जो है सीएम त्रिवेंद्र सिंह रावत ने सदन के अंदर जो है डेढ़ घंटे से अधिक समय तक जो है बजट जो है भाषण जो है वो पढ़ा और सबको जिस प्रकार से हर एक स्तर को जोड़ने की कोशिश जो है की, की, की गई। जिस प्रकार से हम यह लगातार यह बात कह रहे थे कि उत्तराखंड के हर वर्ग को जोड़ने जोड़ने की कोशिश की जा रही है, हर वर्ग को साधने की कोशिश जो है इस बजट में हो सकती है और यही हमें देखने को मिला कि हर वर्ग हर क्षेत्र में बजट जो है वो रखा गया, चाहे किसानों के किसान को किसानों को लेकर हो, चाहे पेयजल के क्षेत्र में हो, शिक्षा के क्षेत्र में हो, स्वास्थ्य के क्षेत्र में हो, पर्यावरण के क्षेत्र में हो, सड़क की सड़क क्षेत्र में हो, तमाम उन क्षेत्रों पर जो मूलभूत चीजों की कमी जिस प्रकार से जो रहती है उत्तराखंड में, उन सभी क्षेत्रों में जो है बजट को पेश किया गया। लेकिन बजट से पहले मैं आपको ये बता दूं कि तीन बड़ी घोषणाएं भी यहां पर सीएम त्रिवेंद्र सिंह रावत ने यहां पर की है। जो जिस प्रकार से पहले जो है यहां पर दो कमिश्नरी जो है यहां पर रहती थी, गढ़वाल और कुमाऊं कमिश्नरी, अब जो है गैरसैंण को भी तीसरी कमिश्नरी जो है उसमें रखा गया, क्योंकि जिस प्रकार से यहाँ पर अब ग्रीष्मकालीन राजधानी बना दी गई है, अब यहाँ पर गैरसैंण कमिश्नरी बनने के बाद जो है यहाँ पर तमाम जो अधिकारी हैं वो यहाँ पर बैठेंगे, चाहे वो पुलिस के अधिकारी हो, चाहे सचिवालय से जुड़े जो अधिकारी हैं, शासन से जुड़े हुए अधिकारी हो, यहाँ पर बैठते हुए दिखाई देंगे। साथ ही जो दूसरी जो घोषणा यहाँ पर की गई है गैरसैंण के विकास क्षेत्र के लिए है, प्लानर प्लानर टाउन की टेंडर के लिए जो प्रक्रिया है वो शुरू की गई है।
हम्म।
साथ ही जो नए नगर पंचायत, दो नगर पंचायत जो बनाए गए थे उनके लिए एक एक करोड़ रुपए की घोषणा जो है ये की, की गई। जिस प्रकार की हम बात लगातार कह रहे थे कि एक कुछ बड़ी घोषणाएं जो है ग्रीष्मकालीन राजधानी गैरसैंण से हो सकती है, बजट सत्र के दौरान जो है हो सकती है, यही तीन घोषणाएं जो है सीएम त्रिवेंद्र सिंह रावत ने की है।
हम्म।
बजट सत्र में अगर अब देखा जाए तो किसानों से सबसे पहले शुरुआत जो है सीएम त्रिवेंद्र सिंह रावत ने की है। जिस प्रकार से लगातार राज्य सरकार पे इस बात को उठाती आई है और लगातार इस बात को कहती थी कि किसानों की आय दो गुनी की जाए, 2022 तक जो है किसानों की आय दो गुनी की जाए, इसके लिए किसानों की आय में वृद्धि के लिए जो है 80 करोड़ रुपए का प्रावधान जो है वो रखा गया है, उसके बजट में रखा गया है।
हम्म।
वहीं अगर जमरानी बांध की बात की जाए या सौंग बांध की बात की जाए तो जमरानी बांध के लिए दो
बिल्कुल उपेंद्र, और उत्तराखंड में पलायन भी एक मुख्य मुद्दा है, ऐसे में पलायन को रोकने के लिए भी क्या कुछ बजट में प्रावधान किया गया है?
बिल्कुल सिका, पलायन जो है उत्तराखंड की एक मुख्य समस्या है। साल दर साल जो है पलायन जो है वो लगातार बढ़ता हुआ आया है। ऐसे में मुख्यमंत्री ने मुख्यमंत्री पलायन आयोग, पलायन आयोग के द्वारा, रोकथाम आयोग के द्वारा जो है वहां पर डेढ़ सौ करोड़ रुपए जो का बजट जो है वो प्रावधान रखा गया है, ताकि इससे जो है वो पलायन को रोजगार मिल, मिल सके।
हम्म
जो यहाँ पर जो लोग हैं उनको स्वरोजगार से जोड़ा जाए, इन तमाम चीजों के लिए बजट रखा गया है ताकि जो यहाँ के जो युवा हैं उनको ये यहाँ से पलायन न कर सके, क्योंकि देखा जा रहा है कि रोजगार की कमी के चलते आज तक जो है कई युवा जो है उत्तराखंड से पलायन कर चुके हैं, बाहरी राज्यों में जो है रोजगार कर रहे हैं।
हम्म
इसको, इसको लेकर देखते हुए जो है रोजगार दिया गया है। साथ ही कौशल विकास के क्षेत्र में लगभग ढाई सौ, ढाई हजार लोग युवाओं को जो है स्वरोजगार से जोड़ा गया है ताकि उन लोगों को जो है रोजगार दिया। तो तमाम इन क्षेत्रों के लिए भी काम किया गया है।
जी
पलायन के लिए जो है खासतौर पर एक आयोग बनाया गया है ताकि उससे जो है पलायन की एक प्रक्रिया जो, जो ये प्रक्रिया है वो पता लग पाए कि किस क्षेत्र में, किस जिले में किस तरीके से पलायन हुआ है, वहां पर किस तरीके के रोजगार की कमी है, उन क्षेत्रों पर जो फोकस किया गया।
हम्म बिल्कुल
जी
बिल्कुल। वही अगर महिलाओं की बात करें तो महिलाओं के सशक्तिकरण के लिए, उन्हें आत्मनिर्भर बनाने के लिए, उनकी सुरक्षा को दृष्टि में रखते हुए यहाँ पर बजट में किस तरह की खासियत देखने को मिल रही है?
देखिए, देखिए शिखा, अगर महिलाओं की बात की जाए और महिला सशक्तिकरण की अगर बात की जाए तो इसके लिए भी बजट में जो है काफी प्रावधान रखे गए हैं। बजट में अगर घसियारी योजना की अगर बात की जाए तो इसके लिए 25 करोड़ रुपए जो है वो रखे गए हैं ताकि जो पहाड़ की जो महिलाएं हैं उनके घास का जो बोझ लगातार जो पिछले बजट सत्र में भी मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत ने कहा था कि हम महिलाओं के जो जो महिलाओं के सर का जो बोझ है उसको कम किया जाएगा, उसके लिए जो है एक योजना बनाई जाएगी जिसके लिए जो है घसियारी योजना की शुरुआत अब हो चुकी है। इसके लिए 25 करोड़ की घोषणा जो है मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत ने की है, क्योंकि देखा जाता है कि महिलाएं जब जंगलों में घास काटने के लिए जाती है या वहां पर जो है कुछ घटनाएं का शिकार हो जाती है तो ऐसे में उनको ऋण दिया जाएगा, उनके लिए काम किया जाएगा। तो इसके लिए 25 करोड़ की घोषणा वहां पर की गई है। साथ ही जो पति के साथ जो है उनका पति के साथ जो संपत्ति के साथ अधिकार उनके लिए भी रखा गया है कि संपत्ति में उनका अधिकार होना चाहिए, ये भी महिलाओं के सशक्तिकरण से जोड़ा गया है। तो कहीं ना कहीं सरकार जो है महिलाओं से लेकर युवाओं से लेकर रोजगार से लेकर सड़क और मूलभूत चीजों की जो कमी उत्तराखंड में रहती है, हर वर्ग को जो है साधने की कोशिश जो है इस बजट में किया गया है, क्योंकि चुनाव बजट इसको माना जा रहा है।
बिल्कुल, तो कुल मिलाकर एक जो संतुलित बजट होता है जिसमें हर वर्ग का ख्याल रखा जाता है, तो बजट में वो सारे प्रावधान देखने को मिल रहा है। तमाम जानकारी के लिए उपेंद्र धन्यवाद आपका।